हे गाइस, एक लड़की की खूबसूरत उसके बालों में होती है। अगर घने, लंबे और शाइनी स्ट्रेट हेयर हो तो ना मेकअप की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, ना महंगे कपड़े की। तो आज मैं आप लोगों के साथ SHARE करूंगी सिंपल hair care tips जो मेरा हेयर क्वालिटी को इम्प्रूव करने में बहुत हेल्प किया है। ऐसा नहीं है कि मैं सब कुछ पहले से ही जानती थी, कुछ मैंने अपना गलतियों से सीखा, कुछ एक्सपीरियंस और कुछ समय के साथ। और एक सिंपल सा सच है जो हम सबको मानना पड़ेगा, वो है हमारे जेनेटिक। हमारे जेनेटिक हेयर कैसा है, क्वालिटी कैसा है, बहुत डिपेंड करता है। पर जेनेटिक को तो चेंज नहीं कर सकते हैं, पर अपना राइट haircare करके अपना हेयर के क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकते हैं और एक हेल्दी स्कैल्प के साथ हेयर हम लोग अचीव कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं मेरा top ten hair care tips. Week में एक बार मैं Hair Mask लगाती हूँ क्योंकि हेयर ड्राई रहता है, डैमेज, फ्रीजीनेस आ जाता है, डैंड्रफ होता है, स्कैल्प में इचिंग होता है। क्योंकि हम लोग घर के बाहर भी तो जाते हैं, स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, ऑफिस में इतना आवर तक बैठ के हम लोग काम करते हैं, जिम जाते हैं, घर पे कुकिंग करते हैं, तो सब कुछ हमारे हेयर पे इफेक्ट करता है। कहीं-कहीं जगह पे जो पानी होता है उसमें आयरन होता है।
डीप नरिशमेंट की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे जो मैं मास्क यूज़ कर रही हूँ उसके लिए Banana चाहिए, दही चाहिए, हनी चाहिए, सीरम चाहिए और ऑलिव ऑयल चाहिए। ये सारे इंग्रेडिएंट्स जो है आपके हेयर को डीप नरिश करता है। तो जो Banana है मैं मिक्सर ग्राइंडर में अच्छे से इसका पेस्ट बना लूँगी ताकि कोई भी लम्स ना रहे। और जब पानी से इसको क्लीन करना बहुत ही ईजीली ये रिमूव हो जाता है। ऑलिव ऑयल क्वांटिटी जो होगा वो आपके हेयर के लेंथ के हिसाब से होगा। आप यहाँ पे कोकोनट ऑयल भी ऐड कर सकते हो। हनी भी आपका जो हेयर का लेंथ है उसका क्वांटिटी भी आपको उस हिसाब से डालना है। सीरम आपके घर पे जो आपके पास में है वही सीरम आप यूज़ करो। ज़रूरी नहीं है कि आप यही केराटिन सीरम यूज़ करो, जो आपके पास अवेलेबल होगा वही यूज़ करना। उसके बाद लास्ट में दही ऐड करना, फिर अच्छे से सबको मिक्स कर लेना। आप लोग जब मिक्सर ग्राइंडर में सब कुछ जब ऐड कर रहे हो ना, उसी टाइम पे भी सब कुछ ऐड करके आप मिक्सर ग्राइंडर में पेस्ट बना सकते हो। पर उस टाइम, अ, कोकोनट ऑयल या फिर जो भी ऑयल यूज़ करोगे वो ऐड मत करना, क्योंकि मिक्सर ग्राइंडर का ब्लेड ख़राब हो जाता है, वो बाद में ऐड करना तो अच्छे से स्मूथ सा एक पेस्ट बन जाएगा। Dry frizzy and damage hair के लिए सुपर फूड नरिशमेंट मास्क है, क्योंकि इसमें Banana है। Banana इम्प्रूव करता है हमारे हेयर क्वालिटी को, क्योंकि Banana में प्रोटीन होता है। तो प्रोटीन अगर बालों में जाता है तो हेयर ग्रोथ भी होता है। यहाँ पे दही हम लोगों ने ऐड किया तो दही में एक्स्ट्रा नरिशमेंट होता है जो हमारे हेयर को ब्रेकेज हो जाता है, डैमेज, फ्रीजीनेस से हेल्प करता है। ऑलिव ऑयल हमारे हेयर को स्ट्रॉन्ग करता है स्कैल्प से।
सीरम, Banana एंड हनी, ये तीनों जब मिक्स होता है तो एक्स्ट्रा हेयर में शाइनी आता है एंड सॉफ्ट एंड सिल्की बनाने में हेल्प करता है। Healthy silky and straight hair के लिए हफ्ते में इस मास्क को आप एक बार ज़रूर यूज़ करना एंड थर्टी मिनट्स रखना, उसके बाद वॉश कर लेना, आपको बहुत अच्छा इसका रिजल्ट मिलेगा। नेक्स्ट टिप्स है हेयर वॉशिंग के बारे में। हमारे बैक में जो एक्ने होता है हमारे हेयर वॉश करने का तरीके से भी होता है, क्योंकि हम जब कोई भी मास्क लगाते हैं वो जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ करते हैं वो बहुत ज़्यादा नरिशमेंट के लिए, तो उसमें बहुत सारा ऑयल भी होता है। जब भी हम लोग बैक में हेयर करके वॉश करते हैं वो बैक एक्ने प्रॉब्लम दे सकते हैं, इसीलिए हमेशा जो भी मास्क लगाओगे आप हमेशा फ्रंट में हेयर को करना सर्कुलर मोशन में, आपका हेयर का हेल्थ भी अच्छा रहेगा, बैक में एक्ने भी नहीं होगा और फोरहेड और फेस में भी आपका एक्ने नहीं आएगा। जो भी सारे इंग्रेडिएंट्स यूज किया है बहुत अच्छे से क्लीन भी हो जाएगा। एंड सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट आपको हेयर को क्लीन करने के लिए जो आप शैम्पू यूज़ करोगे वो शैम्पू में पैराबेन फ्री होना चाहिए, सल्फेट फ्री होना चाहिए। जो भी आप शैम्पू यूज़ करोगे उनका जो इंग्रेडिएंट्स है वहाँ पे आप हमेशा चेक कर लेना कि कोई भी केमिकल्स ना हो, ताकि आपको हेयर को डैमेज ना करे। एंड एक मसाजर भी लेना ताकि आपका स्कैल्प में ना अच्छे से एक मसाज भी मिले, अच्छे से क्लीन करने में हेल्प मिले। ये जो मसाजर है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव है अदर्स मसाजर से। इसको मैंने नायका से लिया था, ये 400 500 ऐसा कुछ लिया था, पर ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। एंड सस्ता वाला भी आता है एक डेढ़ सौ वाला, वो बहुत ज़्यादा हार्ड होता है जो आपका स्कैल्प को बहुत ज़्यादा डैमेज करता है एंड उससे आपका हेयर फॉल भी होता है। तो वो सारे मसाजर मत यूज़ करना। तो हेयर को अच्छे से क्लीन करने के बाद सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है हेयर को नरिश करने के लिए conditioner. तो conditioner भी अपने हेयर के अकॉर्डिंग ही आप लगाना, जो आपके हेयर का टेक्सचर है उसके हिसाब से। फिर conditioner जब भी आप लगाओ आप स्कैल्प में कभी मत लगाना, उससे आपको बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होगा, आपका स्कैल्प को भी डैमेज करेगा। हमेशा लेंथ पे लगाना अपने जो भी conditioner लगाना है। उसके बाद अच्छे से क्लीन करना है स्कैल्प को ताकि कोई भी conditioner और शैम्पू ना हो। कभी-कभी ऐसा होता है कि conditioner शैम्पू रह जाता है तो स्कैल्प में बहुत ज़्यादा इचीनेस होता है, डैंड्रफ होता है, हेयर फॉल भी बढ़ जाता है। तो ये छोटे-छोटे टिप्स को भी अगर वॉश करने के टाइम पे हम लोग थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, केयर करेंगे, तो हमारे हेयर का जो हेल्थ है, क्वालिटी है, अच्छा होगा।
नेक्स्ट टिप है इंटरनल केयर। एक्सटर्नल केयर के साथ साथ इंटरनल केयर भी उतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और हमारे हेयर के लिए बहुत इफ़ेक्टिव है आंवला जूस।
आंवले में विटामिन सी है, एंटीऑक्सीडेंट है, जो हमारे हेयर फॉल को कंट्रोल करने में हेल्प करता है, हेयर ग्रोथ में भी हेल्प करता है, ड्राई डैमेज फ्रीजी हेयर हो जाता है जो इंटरनली हेल्प करता है हेयर को सॉफ्ट एंड शाइनी बनाने के लिए। तो आंवला जूस हर रोज़ खाली पेट में अगर आप लेते हो तो इससे आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस आपकी स्किन में भी नज़र आएगा, आपके हेयर पे भी नज़र आएगा। तो इससे आपका हेयर का क्वालिटी के साथ साथ आपका ओवरऑल बॉडी में भी बहुत अच्छा एक नेचुरल ग्लो भी देखने मिलेगा। तो हर रोज़ अगर खाली पेट में आप आंवला जूस लेते हो एक महीने तक तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। थोड़ा सा कड़वा तो है बट हेयर के लिए बहुत इफेक्टिव है, तो ट्राई ज़रूर करना।
नेक्स्ट टिप्स है योगा। योगा से क्या कुछ नहीं हो सकता है। योगा का फाइव पोज मैं आप लोगों के साथ SHARE कर रही हूँ जो हेयर का ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। सारे योगा का नाम मैं नीचे मेंशन कर दूंगी, तो आप ज़रूर रीड करना। जब भी आप योगा करोगे हमेशा ध्यान रखना कि आप योगा को कंसिस्टेंसी के साथ फॉलो करोगे ताकि आपका हेयर में जो ग्रोथ हो उसमें हेल्प मिले।
कैमल पोज बहुत ज़्यादा अच्छा होता है हेयर के ग्रोथ के लिए। जिसका हेयर ग्रोथ नहीं होता है उसका बहुत ज़्यादा हेल्प करता है ग्रोथ के लिए, रिजुविनेट करता है, हेयर फॉलिकल्स में भी वर्क करता है। कैमल पोज थोड़ा सा हार्ड हो सकता है बिगिनर के लिए, पर अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो इजीली कैमल पोज को भी आप कर सकते हो। स्टैंडिंग फोरहेड पोज बहुत ज़्यादा अच्छा होता है हेयर ग्रोथ के लिए, क्योंकि हमारा ब्लड फ्लो स्कैल्प में होता है, तो बहुत ज़्यादा हेल्प करता है ग्रोथ करने में और हेयर फॉल कंट्रोल करने में भी। शोल्डर स्टैंड पोज आप आराम से करना ताकि आपका गर्दन में ना लगे, और थोड़ा थोड़ा करके प्रैक्टिस करना, क्योंकि आपका जो शोल्डर स्टैंड पोज है वो आपका पूरा हेड में ब्लड सर्कुलेशन होता है। सर पे ब्लड सर्कुलेशन होगा तो हेयर ग्रोथ में भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा एंड हेयर फॉल को भी बहुत कंट्रोल करेगा। तो ये सारे एक्सरसाइज आप आराम आराम से थोड़ा सा प्रैक्टिस के साथ करना ताकि आपको कोई भी इंजरी ना हो।
नेक्स्ट है Hair Oiling. हेयर को हेल्दी एंड शाइनिंग करना है तो अपने रूटीन पे एक दिन एटलीस्ट Hair Oiling ज़रूर करना। हेयर रूट्स को नरिश करता है, स्कैल्प को मॉइस्चराइजर करता है एंड जब भी आप ऑयलिंग करो हल्के हाथ से करना, ज़्यादा आप रब मत करना, उससे आपको हेयर फॉल भी हो सकता है। हेयर जितना हाइड्रेट रहेगा, नरिश रहेगा, हेयर उतना ज़्यादा हेल्दी दिखता है। जो ब्रेकेज हो जाता है, स्प्लिटन हो जाता है, बिकॉज हेयर में ऑयलिंग नहीं करते हैं तो बहुत ज़्यादा ड्राई दिखता है, डैमेज दिखता है। तो ऑयलिंग करने से हमारे हेयर का ओवरऑल हेल्थ भी बहुत अच्छा रहता है। आफ्टर ऑयलिंग बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है स्कैल्प में डीपली पेनिट्रेट हो हेयर ऑयल। इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ हेयर हीटर। हेयर हीटर घर पे ना हो तो गर्म पानी में टॉवल को अच्छे से डुबो के रखो, उसके बाद जो एक्सेस वाटर है उसको फेंक दो एंड जो टॉवल है उसको अच्छे से रैप कर लो। इससे भी बहुत अच्छे से आपको हेल्प मिलता है, आपका जो ऑयल है अच्छे से पेनिट्रेट होता है। और एक चीज़, हेयर जब ऑयलिंग करते हैं तो कॉमन प्रॉब्लम है, हम सबको ही हेयर कोम करते हैं। हेयर का जो स्कैल्प है बहुत ज़्यादा डेलिकेट होता है, तो ये मिस्टेक ना करें, इससे हमारे हेयर लॉस भी बहुत ज़्यादा हो जाता है। नेक्स्ट है हेयर प्रोडक्ट। मैं अपने हेयर के लिए जो हेयर प्रोडक्ट यूज़ करती हूँ वही मैं आप लोगों के साथ आज SHARE करूँगी। कभी-कभी जब मुझे वक्त नहीं मिलता है होम रेमेडीज़ करने के लिए, तब मैं अपने हेयर के लिए जो मास्क यूज़ करती हूँ वो है प्लम का मास्क, जो बहुत ही अच्छा मुझे लगा है। हेयर को हाइड्रेट करता है, नरिश करता है एंड सबसे अच्छी बात है ये बजट फ्रेंडली भी है, तो आप लोग यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट है हेयर ऑयल। ये एक ट्रीटमेंट हेयर ऑयल है। जब मैंने फर्स्ट तीन साल पहले अपने हेयर कलर करवाया था तो जिस सैलून में मैंने करवाया था वहाँ से मुझे सजेस्ट किया था। ये एक्सपेंसिव है बट ये अच्छा भी है, मैंने यूज़ किया है इसलिए मैंने आप लोगों को दिखा दे रही हूँ। हेयर को स्टाइल करने के लिए हेयर को प्रोटेक्ट करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो हीट हेयर स्प्रे जो मैं यूज़ करती हूँ बी ब्लंट का, प्लम का जो सीरम है कोकोनट सीरम, ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। नेक्स्ट है प्रियंका चोपड़ा का ब्रांड का एनोमली हेयर ऑयल, जो बहुत ज़्यादा अच्छा है। मैंने दो साल पहले ख़रीदा इस बॉटल का, अभी तक ख़त्म नहीं हुआ। एक्चुअली जब मैं ट्रैवल करती हूँ तब मैं इसको लेके जाती हूँ, क्योंकि पैकेजिंग बहुत ज़्यादा अच्छा है। वहाँ पे होम रेमेडीज़ तो यूज़ नहीं कर सकती हूँ ट्रैवल में, तब मैं यूज़ करती हूँ। बहुत नरिश करता है, हाइड्रेट करता है एंड हेयर को मैनेजेबल भी बनाता है। नेक्स्ट है कैरेटिन सीरम। ये भी मैंने हाल फिलहाल में जब अपने हेयर को कलर किया था तो मेरे को यहाँ पे सैलून में सजेस्ट किया था, तो ये भी बहुत अच्छा है। ये भी थ्री थाउजेंड तक आता है, पर अच्छा सीरम है।
नेक्स्ट है लव ब्यूटी का शैम्पू। हाल फिलहाल में मेरा फर्स्ट बॉटल है, मैंने यूज़ किया है, conditioner ख़त्म हो गया है। शैम्पू अच्छा है, इंग्रेडिएंट्स जो लिस्ट है वो बहुत अच्छा है। नेक्स्ट है लॉरियल का no hair cut cream. L'Oreal का हेयर के लिए सारे प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, तो आप लोग यूज़ कर सकते हो। कुछ भी आपका हेयर के अकॉर्डिंग जो भी अच्छा लगे आप यूज़ करो। एंड लॉरियल का ये सीरम एवरग्रीन है, सबको यूज़ करता होगा, अच्छा सीरम है। डैंड्रफ के लिए मैं सीबामेड का शैम्पू यूज़ करती हूँ। एंटी डैंड्रफ शैम्पू अभी तक का मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है बेस्ट शैम्पू है। स्कैल्प को ड्राई नहीं कर सकते तो यूज़ कर सकते हो। जब से इंडिया में एनोमली का ब्रांड लॉन्च हुआ है मैं तब से यूज़ कर रही हूँ। अच्छा एक शैम्पू है, मैं ड्राई डैमेज वाला जो रेंज है वो यूज़ करती हूँ, तो बहुत अच्छा है, मेरा एक्सपीरियंस अच्छा रहा है, तो आप लोग भी यूज़ कर सकते हो। लॉरियल का conditioner भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, हाइड्रेट करता है एंड हेयर को सॉफ्ट भी करता है। एंड लॉरियल का ये नाइट क्रीम है, बहुत ज़्यादा चिपचिपा हो जाता है, बहुत ज़्यादा फ्रेश नहीं रहता है, तो मैंने एक से दो बार इसको यूज़ किया है, उसके बाद से मैं यूज़ नहीं करती हूँ। तो जब भी मुझे इसको यूज़ करना होगा, शैम्पू करने से एक घंटा पहले करूँगी, उसके बाद वॉश कर लूँगी। हमेशा आपके पास एक ड्राई हेयर शैम्पू होना चाहिए, तो मेरे पास एनोमोली का ही हेयर ड्रायर शैम्पू है। ये मेरा फर्स्ट बॉटल है, बहुत टाइम चला, अभी थोड़ा सा बाकी भी है, तो ये अच्छा है, मैं यूज़ करती हूँ। एंड ये सारे प्रोडक्ट जब मैं थोड़ा स्टाइल करती हूँ, कर्ल्स करती हूँ, अपने हेयर को होल्ड करने के लिए, अपने हेयर को प्रोटेक्ट करने के लिए जो भी स्प्रे होता है वो सारे स्प्रे मैं यूज़ करती हूँ। तो वो सारे प्रोडक्ट मैंने आप लोगों को सामने भी शो किया है। तो ये सारे हेयर प्रोडक्ट है जो मैंने आप लोगों के सामने रखा है, यही सारे प्रोडक्ट मैं अपने हेयर पे केयर के लिए यूज़ करती हूँ। तो आप लोगों को भी अगर चाहिए होगा तो आप लोग यूज़ कर सकते हो, या फिर आप लोगों को भी पता है कुछ अच्छा ब्रांड का तो मुझे भी सजेस्ट कर सकते हो आप लोग। नेक्स्ट है बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टिप्स जो मैं मेरी हर एक वीडियो में आप लोगों को बताती हूँ, वो है डाइट। एक बैलेंस डाइट बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। स्ट्रॉन्ग एंड healthy hair तो हम सभी चाहते हैं। इंटरनली अपने हेयर को केयर करने के लिए एक बैलेंस डाइट फॉलो करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमारे हेयर 90% केराटिन से बनते हैं और ये केराटिन फॉर्म होता है एमिनो एसिड से, और एमिनो एसिड हमें मिलता है फूड से। प्रोटीन, विटामिन, मिनरल्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपने डाइट पे ले। वो omega three, vitamin A, vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin B nine, vitamin B twelve and iron बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है हमारे डाइट पे ये सारे चीज़ इंक्लूड करने के लिए। बॉडी में कभी-कभी ब्लड कम होने से एंड आयरन कम होता है, उससे भी हेयर फॉल होता है। तो इंटरनल अगर कुछ प्रॉब्लम है तो डॉक्टर के साथ ज़रूर आप कंसल्ट करें। And vitamin A, C, omega three, D, E eleven B nine, ये सारी चीज़ अगर नहीं है तो आप रेड जूस पी सकते हो। इससे भी आपको काफ़ी हेल्प मिलता है हेयर ग्रोथ में, हेयर फॉल होता है यानी हेयर का टेक्सचर अच्छा इम्प्रूव करने के लिए। तो ये सारे चीज़ आप फॉलो कर सकते हो, डाइट ज़रूर फॉलो करना। नेक्स्ट है कुछ एक्सेसरी जो हमारे हेयर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। माइक्रोफाइबर टॉवल हेयर के लिए बहुत अच्छा होता है क्योंकि बहुत जल्दी हेयर के जो एक्सेस वाटर है उसको सोक कर लेता है, हेयर ड्राई भी कर देता है एंड हेयर जो ब्रेकेज होता है माइक्रोफाइबर टॉवल से हेयर ब्रेकेज नहीं होता है। तो ये बहुत अच्छा है, आप ले सकते हो। अगर नहीं है तो आप कॉटन का जो दुपट्टा होता है उससे भी आप आफ्टर वॉश यूज़ कर सकते हो। ये भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है तो आपका हेयर ब्रेकेज नहीं होगा और आपका हेयर को जो हेल्दी है उसको रखने में हेल्प मिलेगा। और ये भी नहीं है तो अपने पापा का लुंगी यूज़ कर लो, वो काफ़ी अच्छा ही होता है, सॉफ्ट होता है। हेयर पे आप स्क्रैंची यूज़ कर सकते हो, रबर यूज़ कर सकते हो, कोई सा भी रबर यूज़ करो, अच्छा ब्रांड का थोड़ा यूज़ करो ताकि हेयर ब्रेकेज ना हो। हेयर का जो क्वालिटी है अगर उसको मेंटेन करके रखना है तो ऐसा हेयर स्टाइल करो जो बन ऑल टाइम ना हो एंड ऐसा क्लचर यूज़ करो जो आपका हेयर को ब्रेकेज ना हो। तो स्टाइल आप हेयर का ऐसा करो ताकि आप ऑफिस जा सको, कॉलेज जा सको या फिर घर पे भी नॉर्मली रह सको। हमेशा बन बना के रखने से आपके हेयर के जो क्वालिटी है वो डे बाय डे ख़राब होता है। और ये चीज़ मेरे साथ पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ मैं बोल सकती हूँ। मैं जब टीनेज में थी या फिर मैं जब कॉलेज में थी उस टाइम में हमेशा बन बना के रखती थी तो मेरा हेयर का जो क्वालिटी था वो बहुत ही बेकार था। एंड जब धीरे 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 मैं सीखती गई एंड अभी जब मैं ओपन रखती हूँ तो मेरा हेयर का क्वालिटी बहुत इम्प्रूव किया है। और मेरे को बहुत अच्छा एक हेयर स्टाइलिस्ट ने भी बोला था कि ओपन हेयर रखने से हेयर का क्वालिटी अच्छा रहता है। एंड हेयर को ब्रश करने के लिए आप वुडन का भी कोम यूज़ कर सकते हो या फिर जो कोम आपको अच्छा लगे, पर क्वालिटी अच्छा हो हमेशा। और मैं यही सारे कोम यूज़ करती हूँ तो मैंने आप लोगों को शो कर दिया। हफ्ते में दो दिन हेयर वॉश करना वो काफ़ी होता है क्योंकि हेयर ज़्यादा एक्सेस वॉश करने से जो नेचुरल हेयर ऑयल वो रिमूव होता है, जिसके कारण हेयर ज़्यादा ड्राई एंड फ्रीजी हो जाता है। बट कुछ लोगों का स्कैल्प एंड हेयर बहुत ज़्यादा ऑयली होता है तो वो लोग ये चीज़ को फॉलो नहीं कर सकते। तो उस हिसाब से माइल्ड जो शैम्पू है उसके साथ आप अपने हेयर को वॉश करें ताकि आपका स्कैल्प एंड हेयर दोनों हेल्दी रहे। लास्ट में जो मैं टिप्स फॉलो करती हूँ, दिन में दो बार मैं अपने हेयर को ब्रश करती हूँ, ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है, हेयर में ग्रोथ अच्छा होता है एंड हेयर हेल्दी भी रहता है। जितना हो सके अपने नेचुरल प्रोडक्ट और नेचुरल रेमेडी अपने हेयर पे यूज़ करें। बस मैं छोटी छोटी स्टेप को फॉलो करके अपना हेयर का केयर करती हूँ।
आप लोग क्या फॉलो करते हो और अपने हेयर के लिए क्या करते हो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। आई होप आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो, हेल्पफुल रहा हो। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय।